तो हेलो एवरीवन, तो आज आपके लिए एक बहुत ही बड़ा बिग अपडेट आया। देखिए, हमने गेट के लिए आप, आप पिटीशन साइन करी थी कि गेट का एग्ज़ाम पोस्टपोन होना चाहिए। सब स्टूडेंट्स ने मिलके पिटीशन साइन की थी और सबने इसके अंदर आ, सुप्रीम कोर्ट को आ, एक पीआईएल के लिए भी बोला था, गया था कि आ, इस पर कोई फैसला लिया जाए। देखिए, अभी तक इस पर कोई फैसला ना तो सुप्रीम कोर्ट ले रही थी ना आईआईटी खड़गपुर की तरफ से कोई फैसला आ रहा था। तो लेकिन अब ये अर्जेंसी के मामले को देखते हुए, क्योंकि अगर इस पर कोई फैसला नहीं हुआ, क्योंकि पाँच तारीख के बाद अगर सुप्रीम कोर्ट फैसला भी लेगी तो कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि पाँच तारीख को पहला एग्जाम computer साइंस गेट का है, ठीक है। तो इस वजह से इन्होंने क्या करा, सुप्रीम कोर्ट ने अर्जेंसी में आज शाम को ये तय करा है कि कल यानी कि तीन तारीख को, तीन मार्च को आपकी हियरिंग है सुप्रीम कोर्ट की, ठीक है। तो इसमें दो चांस हो सकते हैं, या तो वो कल ही आपको फैसला सुना देंगे गेट का एग्जाम पोस्टपोन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, या फिर सेकंड, सेकंड ये कर सकती है कि वो डेट, वो अगली हियरिंग अगर डेट दे देती है, अगर ये केस एक दिन से बड़ा हो गया यानी कल तक कुछ फैसला नहीं हुआ और उन्होंने कहा कि ठीक है डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से हमें एक, हमें दो चार दिन का टाइम और चाहिए, तो अगर वो दो चार दिन का टाइम मांगती है सुप्रीम कोर्ट, जब भी चांसेस है कि गेट को होल्ड किया जाएगा, क्योंकि आईआईटी खड़गपुर जब तक ये केस नहीं जीत सकती जब तक ये गेट एग्जाम नहीं हो सकता। ठीक है, इसमें दो केस है, ठीक है। ऊपर से आपको वर्स्ट केस के लिए तैयार रहना है, ठीक है। वर्स्ट केस के लिए तैयार इसलिए रहना है क्योंकि एग्जाम हो गया तो फिर क्या करना, तो कि आप अपनी प्रिपरेशन करिए, आप कल तक छोड़ दीजिए, अगर कल तक होता है तो कल तक आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और कल तक आप अपना पूरा बेस्ट दीजिए, पढ़िए, पूरा रिवीजन विजन सारे सब्जेक्ट का कर लीजिए, ठीक है। तो अब मैं आपको ये या बिल्कुल ये कटआउट दिखा देता हूँ ये लाइव न्यूज़ का, क्योंकि अभी न्यूज़ में आने में भी टाइम लगेगा और कल आपको अपने न्यूज़पेपर में भी दिख जाएगा इसकी ये हेडिंग। देखिए हेडलाइन ये है GATE 2022, यानी कि इस साल जो है Supreme Court agrees to urgently hear pleas to postpone GATE due to COVID, ठीक है। तो इसके अंदर उसमें बताते हैं कि In the backdrop of the ongoing third wave of the COVID-19 pandemic and rise in number of cases, two writ petition have been filed. देखिए, दो petition filed की गई थी against of IIT Kharagpur before the Supreme Court of India seeking postponement of the graduate aptitude test यानी GATE 2022 which is scheduled to be मतलब फिफ्थ, सिक्स, ट्वेल्थ एंड थर्टीन फरवरी को ये चार डेट पे एग्जाम होने वाले हैं। फिफ्थ को पहला computer साइंस का है, ठीक है। A bench comprising chief justice of India N V Ramana, justice Bopanna, justice Hima Kohli, इन्होंने इस वेडनेसडे को मान गए है कि इस पे जल्द से जल्द अर्जेंटली इस पे फैसला लिया जाए। After it was mentioned by advocate Pallav Mongia on behalf of petitioner. तो पल्लव मोंगिया जो हाँ हमारी तरफ से जो आ, वो रखेंगे कि गेट का, गेट के लिए जो हमने पिटीशन साइन की थी और जो हम हमारे बिहाफ पे जो ये लड़ेंगे केस वो होंगे पल्लव मोंगिया, ठीक है। उसके बाद लिखा है while one writ petition has been filed by the student seeking postponement of the exam, the others is a PIL seeked the same relief. ठीक है, तो लाइव लॉ में देखिए यहाँ पे इन्होंने ट्विटर पे इस पे इन्होंने अभी टैग डाल दिया कि Supreme Court allows urgent listing of petition file. ठीक है, तो आप देखिए अब ये आप, आपको बस ये कल पे फैसला छोड़ देना। और यहाँ पे आगे ये भी लिखा है the petitioner have also challenge the instruction date 15/1/2022 issued by the Union of India by which instruction to the candidate appearing for the exam were notified. The said notification instruction to the candidate were annexed with the admit cards. The PIL has further sought on interim relief of stay on the GATE 2022 exam till the final decision the matter is passed by the court. देखिए सबसे पहली बात है आपका ये कोर्स, ये कोर्ट ने केस ले लिया है, तो कोर्ट ने अगर इसके कल हियरिंग डेट रख दी तो आप बस उनको एक ही दिन है यानी 3 तारीख है, क्योंकि 5 तारीख यानी पहला पेपर, अ, क्लोज है बहुत ही ज़्यादा, तो सुप्रीम कोर्ट को कल ही कल में या तो फैसला देना है। अगर वो किसी तरीके से डॉक्यूमेंट्स वॉक्यूमेंट्स में कहते हैं कि इसको अगली डेट दी जाए तो अगली डेट भी 4 तारीख हो सकती है मैक्सिमम। अगर उससे बाद की कोई डेट देंगे तो फिर वो आईआईटी खड़गपुर को बोलेंगे कि आप गेट को होल्ड करें क्योंकि इस केस को अभी फैसला नहीं आया है। देखिए इसमें मैक्सिमम चांस है कि स्टूडेंट के फेवर में जाए और ये जाना भी चाहिए। The petitioner have argued that the country is currently suffering from a third wave. ठीक है, और ये पहले से बताया गया था फरवरी के सेकंड वीक तक से ये थर्ड वेव की जो केसेस होंगे वो ज़्यादा होंगे जब भी ये कंडक्ट कराया गया गेट। ठीक है, और इसमें ये देखा है कि जो डेली केस है वो 3 लाख को टच कर रहे हैं। However the respondent including the Union of India and IIT Kharagpur not taking consideration. तो ये बताया गया आईआईटी खड़गपुर ने कोई फैसला नहीं लिया इस पर अभी तक। While stating that more than 9 lakh students are appearing for the exam across 200 exam centers, the petitioners have uh, argued that the respondents have not issued any guidelines or set up. देखिए ये इनके खिलाफ आईआईटी खड़गपुर के खिलाफ जो बात की गई है वो ये किया है कि एक तो राइट टू इंफॉर्मेशन यानी आरटीआई पे कोई फैसला जवाब नहीं दे रहे और ऊपर से आ, जो इसके बारे में कोई भी चीज़ नहीं बता, ऊपर से अपनी वेबसाइट पे उन्होंने ये और ऐप वीडियो अपलोड करके ये बता दिया कि कैसे कैसे स्टूडेंट्स को केयर रखना चाहिए। ट्विटर पे अपने सारे प्रोग्राम चला रहे हैं, लेकिन इस फैसले पे आईआईटी खड़गपुर कोई जवाब नहीं दे रहा था। इस वजह से इस खिलाफ में ये पिटीशन और ये केस दर्ज हुआ है। The petitioner have pointed out that the instruction allows asymptomatic students who show symptoms to appear for the exam but does not. देखिए उन्होंने एडमिट कार्ड में जो सबसे लास्ट में लाइन लिखी है कि अगर आपको कोविड होता तो ये आपकी ज-, वो जिम्मेदारी है। तो देखिए ये चीज़, ये चीज़ को भी इसमें आप पेटिशनर्स में आ, ये दर्ज कराया है सुप्रीम कोर्ट के सामने। But does not put out how the centre officers are to classify those student. Therefore it has been argued that in such a situation is extremely risky for students to appear for the exam in physical mode when no proper medical guidelines और procedure are in place at the exam centre. The PIL further state that the instruction incentive Uh, incentivizes candidates who might be showing symptoms of COVID to not get tested for COVID as a positive test will bar them for appearing from the exam as per the instruction. On the contrary, this instruction allow candidates uh, who are showing symptom but have not tested positive for COVID to appear for the exam. The classification is absurd and self-contradictory and defeat the resolve of the government to test maximum people for proper tracing and treatment in order to win the fight against the virus. The PIL states. इस PIL में सब कुछ लिखा जो आ, मैंने आपको बताया। तो देखिए केस का टाइटल उमेश धांडे ने, ये पहला केस उमेश धांडे जो हमारे सर है उन्होंने ये केस पहला फाइल किया है। PIL के इलेक्ट्रॉनिक्स के टीचर है जो सचिन तनवर ORS और वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया। तो देखिए ये दो जो हमारे केस है, ये धांडे सर और ये सचिन तनवर, इनके केस टाइटल से ये केस किया जा रहा है। तो देखिए अब सारा फैसला आपको कल पे छोड़ देना है, कल आपको सब पता चल जाएगा। अगर नहीं पता चलता तो आपके पास सिर्फ एक ही दिन रहेगा, 4 तारीख, अगर आपको 5 तारीख का एग्जाम है तो देखिए आप उसी के लिए, अ, मैं तो कहूँ वर्स्ट केस के लिए तैयार रहें, क्योंकि हम अगर computer साइंस में एक सब्जेक्ट पढ़ते हैं एल्गोरिथम, एल्गोरिथम में एक वर्स्ट केस लेके चलते ही है। तो वर्स्ट केस अब आपको प्रैक्टिकल लाइफ में वो यूज़ करना है और उस वर्स्ट केस से आपको अपना रिजल्ट दिखाना है, ठीक है। तो आज के लिए मैं आपको अगर इससे कोई बड़ी अपडेट आती है तो मैं ज़रूर बताऊंगा। तो बस आप अपने उस पर फोकस रखिए और न्यूज़ चैनल को कुछ मत देखिए, बस आपको पता चल गया कैसे आपको अब कल तक के लिए छोड़ना है। अब न्यूज़ व्यूज़ पे ध्यान मत दीजिए, आप अपने प्रैक्टिस पे ध्यान दीजिए, ठीक है। तो।